Hello friends, welcome to Educators On. Friends, हमारा आज का जो वीडियो है, पिछले हम लोग ने वीडियो में मैंने बताया भी था कि मैं research paper कैसे लिखते हैं, how to write a research paper, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। और आज का वीडियो हमारा research paper कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो research paper कैसे बनाते हैं और क्या क्या उसमें आपके कॉलम्स होते हैं, कौन कौन सा मतलब किस स्टेप वाइज बनाना चाहिए, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। साथ ही साथ इस research paper जो होता है उसको जब publish करते हैं तो उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं उसको भी हम लोग आज देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग research paper कैसे आपका है, तो चलिए मैं आपको research paper दिखाता हूँ। uh, मेरा जो research paper है मैं उसको ही दिखाता हूँ आपको। ये आपका research paper है, ठीक है। तो research paper आपका, ये आपका research paper है। research paper ये आपको वैसे पी डी एफ फॉर्म में मैंने रेडी किया है। आप वर्ड फॉर्म में पहले रेडी करके फिर पी डी एफ में कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि research paper में होता क्या है। तो देखिए जो research paper का ये जो आपका ऊपर का जो आप देख रहे हैं हेडर जो है, और ऑटोमेटिक आपका जो हेडर होता है ये आपका ऑलरेडी आपका जो research paper वाले रहते हैं उनका रहता है, वो डाउनलोड हो जाता है वहाँ से, वो मिल जाता है आपका इजीली। मैं दिखा देता हूँ, कुछ डॉक्यूमेंट्स पहले दिखा देता हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं। जैसे कि आपका ट्रांसफ़र ऑफ कॉपीराइट, आपको डॉक्यूमेंट्स फिल करना पड़ता है। आपको ये बताना पड़ता है कि आपके जो रेडी कर रहे हैं वो जेन्यून है, तो ये ट्रांसफ़र ऑफ डॉक्यूमेंट होता है जो कि कॉपीराइट एग्रीमेंट होता है। जैसे ये मेरा रिसर्च जर्नल है तो इसका मेरा जो है आपका ट्रांसफ़र ऑफ कॉपीराइट एग्रीमेंट आपको फिल करके टाइटल क्या है, आपका ऑथर का नाम क्या है और कौन सा आपका मतलब एफिलिएशन है, किस कॉलेज से, पेपर का आईडी क्या है, telephone number, email and co author, जो भी आपका दूसरे ऑथर आपके साथ रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका सिग्नेचर रहेगा, इसका स्कैन कॉपी आपको अपलोड करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पे ये आपका ऐसा फॉर्मेट आपका बाकायदा वहाँ से डाउनलोड हो जाता है। ये जो आपका फॉर्मेट देख रहे हैं जिसको आपका ट्रांसफ़र ऑफ कॉपीराइट एग्रीमेंट है, ये आपका डायरेक्ट उन लोग अवेलेबल करवाते हैं अपने साइट पे। इसको डाउनलोड करके इसको फिल करके आपको स्कैन कॉपी आपको सबमिट करना रहता है। तो ये होता है। उसके बाद आपका जो research paper होता है उसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आपका ये जो ये जो आपका फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट बाकायदा उन लोगों की तरफ से अवेलेबल रहता है। जो आप टॉप पे देख रहे हैं इनका जो हेडर है ये उनकी तरफ से अवेलेबल मिल जाता है। बस इस हेडर के अंडर में आपको सारा अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी करके, डॉक्यूमेंट्स बोल रहा हूँ, आपका जो डेटा है आपको रेडी करके आपको उनको सेंड करना रहता है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कि आपको और research paper में क्या क्या चीज़ें मटेरियल रहते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या होता है research paper में, सबसे टॉप पे देखिए मैक्सिमम जो research paper होता है तो सबका जो कंसेप्ट है या सबका जो एक फॉर्मेट है वो लगभग सेम ही होता है। कुछ के थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं तो वो अपने साइट पे बाकायदा बता दिए रहते हैं कि आपका क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे रहता है, वो फॉर्मेट आपको बाकायदा उन लोग देते हैं। तो ये दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए सबसे पहले आपका ऊपर में रहता है जो आपका रिसर्च का जो टॉपिक है वो रहता है। उसके बाद आपका रहता है पहला जो मेन ऑथर है, ठीक है, जो मेन ऑथर है उसका नाम, उसके ऊपर ऐसा वन करके हम लोग लगाते हैं। देखिए आपको मैं थोड़ा सा ये देखिए यहाँ पे देखिए ऊपर एक छोटा सा वन करके है और सेम उसके बाद है दूसरा ऑथर, उसके बाद टू है। ऐसे अगर और भी ऑथर होंगे तो ऑथर के ऊपर थ्री फोर ऐसा रहेगा। ये एक्चुअली क्या होता है, ये जो वन है ये आपका डिनोट करेगा कि आप क्या क्या है, आपका डिटेल आपके बारे में। जैसे वन यहाँ पे लिखा है तो one M Tech scholar department of civil engineering, ठीक है, और डिटेल पूरा, फिर ईमेल आईडी। उसके बाद जैसे सेकंड राइटर जो है उनका detail, assistant professor department of civil engineering, उनका फिर ईमेल आईडी। ये आपका इस तरीके से आपका फर्स्ट पार्ट करते हैं। उसके बाद क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट हम लोग लिखते हैं। एब्स्ट्रैक्ट जो होता है, इस चीज़ को क्लियर कर दूं कि एब्स्ट्रैक्ट आपका एक तरह से पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट किए हैं उसका एक निचोड़ होता है कि आप क्या करने वाले हैं, क्या आपने मतलब कहाँ से आइडिया है, क्या आपको करना है, उसका पूरा निचोड़ होता है एक तरह से। उसके इसमें कीवर्ड्स, जो हेवी कीवर्ड्स होते हैं, हेवी कीवर्ड्स मतलब मेन मेन जो कीवर्ड्स हैं उसको आप यहाँ पे लिखते हैं। कीवर्ड लिखना जरूरी है। उसके बाद आपका एब्स्ट्रैक्ट के बाद इंट्रोडक्शन पार्ट आता है। इंट्रोडक्शन में आप एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन देंगे अपने पूरे जो प्रोजेक्ट है उसके रिगार्डिंग आप इंट्रोडक्शन देंगे। उसके बाद आपका आता है इंट्रोडक्शन, जब हो जाता है इंट्रोडक्शन में मतलब जो भी चीज़ें हैं आपका क्लियर आपको बताना है। उसके बाद आपका आता है लिटरेचर सर्वे। जैसा कि मैंने आपको याद होगा कि जब प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं प्रोजेक्ट रिपोर्ट, उसमें लिटरेचर सर्विस के बारे में डिटेल बताया था। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी लिटरेचर सर्वे वही कहता है कि आप किस जर्नल से या किस सोर्स से आपको क्या चीज़ें आपके प्रोजेक्ट के लिए हेल्प मिला और उस प्रोजेक्ट से आपको क्या चीज़ें समझ में आई, वो आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करना पड़ता है। तो ये आपका लिटरेचर सर्वे है। ये पूरा लिटरेचर सर्वे आपको पहले लिखना पड़ता है, पहले इंट्रोडक्शन फिर लिटरेचर सर्वे। उसके बाद ऑब्जेक्टिव ऑफ स्टडी, आपका क्या ऑब्जेक्टिव था स्टडी करने के पीछे। उसके बाद एक्सपेरिमेंटल सेटअप, किस तरीके से आपने मतलब इसको परफॉर्म किया, ये पूरा रहता है।
आपका क्या क्या एक्सपेरिमेंटल सेटअप था। आपने जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर मेरे प्रोजेक्ट की बात की जाए तो मतलब मेरे प्रोजेक्ट में जो है ब्रिक के ऊपर था, तो मेरे ब्रिक के लिए मैंने क्या क्या चीज़ें सेट रेडी की थी ताकि उसको रिजल्ट मतलब चेक कर सकूं, क्या क्या मतलब टेस्ट करने से पहले उसको किस तरीके से रेडी किया था, उसका एनवायरनमेंट कैसे रेडी किया था उसके ऊपर है, ठीक है। जैसे सैंपल मैंने कैसे रेडी किया, कितने सैंपल मैंने यूज़ किए, क्या परसेंटेज मैंने यूज़ किया, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल आपको एक्सपेरिमेंटल सेटअप में आपको यहाँ पे शो करना रहता है। उसके बाद यहाँ पे रिजल्ट एंड ऑब्जर्वेशन, देखिए ओवरऑल जो मेन रहता है वो रहता है रिजल्ट, ठीक है। तो रिजल्ट के बारे में आपको पूरा डिस्क्राइब आपको यहाँ पे देना है कि आपका क्या क्या रिजल्ट आया। जैसे यहाँ पे आपका मेजरमेंट ऑफ ब्रिक डायमेंशन एक टेबल ये आया, फिर उसके बाद हमारा दूसरा टेबल ये है इनिशियल वाटर एब्जॉर्प्शन, उसके साथ इसका जो आपका ग्राफ है, ग्राफ टेबल डिटेल आपको प्रॉपर इसको पूरा देना है। मैथडोलॉजी नहीं लिखते हैं यहाँ पे, मैथडोलॉजी लिखने की ज़रूरत नहीं है, किस तरीके से आपने परफॉर्म किया वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, उसका एक हल्का सा डिस्क्रिप्शन हल्का सा देते हैं। ये आपका पूरा का पूरा यहाँ तक पूरा का पूरा रिजल्ट एंड ऑब्जर्वेशन। उसके बाद कंक्लूजन पार्ट, क्या कंक्लूजन मिला इससे, and last one is reference. तो आप पूरा रेफरेंस आप पूरा यहाँ पे लगाते हैं। जो ये रेफरेंस होता है उसके बाद आपका कई कई research paper आपके बायोग्राफीज मांगते हैं, ठीक है, ऑप्शनल रहता है, मैंडेटरी नहीं रहता। बाकी सारा जो कॉलम्स है वो ऑप्शनल नहीं है, वो आपका मैंडेटरी है। इंट्रोडक्शन, आपका इंट्रोडक्शन पार्ट हो गया, उसके बाद आपका जो भी मेथड हो गया, एक्सपेरिमेंटल सेटअप हो गया, उसके बाद आपका रिजल्ट एंड ऑब्जर्वेशन हो गया, उसके बाद आपका कंक्लूजन हो गया और आपका रेफरेंस। ये सब आपके क्या है, कंपलसरी पार्ट है, एब्स्ट्रैक्ट ये सब कंपलसरी पार्ट है। बट बायोग्राफीज जो है वो आपका कंपलसरी नहीं है, वो ऑप्शनल है। आप चाहें तो विद फोटो अपना डिटेल दे सकते हैं, या आप देंगे तो जो आपका प्रिंट होता है उसमें आपका फोटो आता है तो अच्छा लगता है एक तरह से। तो इस तरीके से ये आपका पूरा का पूरा एक research paper रेडी होता है। और जब भी research paper रेडी कर लें उसके बाद इसको आप पीडीएफ फॉर्म में एक सेव करके रखे रहिएगा। देखिए ये research paper का आपका ये सब पूरा डिटेल आपका जो रहता है इन लोग ऑलरेडी आपको देते हैं, वर्ड डॉक्यूमेंट में देते हैं, इसी में आपको एडिट करके सेट करके देना रहता है। तो इस तरीके से आपका research paper रेडी होता है। और कोई दिक्कत हो तो आप पूछ भी सकते हैं मेरे से। तो thank you very much and please keep watching our videos till the end, and please try to share and subscribe our channel. Thank you very much.